आपको एक पर फिर से बाक्समें के साथ में खुशाम मद्दीर कहते हैं जनाब अभी हमारे साथ एक बड़ी बहतीरीन जो शक्सियत हैं वो मौजूद है और हम अभी इंके होस्ट ने आइडिलाइस भी करते हैं डेफिनेटली जनाब हम बात कर रहे हैं एहसन खान की रजादली जो कि ना सर्फ एक बहतीरीन होस्ट है ना सर्फ एक बहतीरीन अदाकार है बिलके यूज अगुड प्रोडूसर एस वेल और उनके बड़े मश्वूर ड्रामे भी हैं जो तो उनका उडारी है कि खैर सगाली सफीर मुकरर हो चुके हैं इनको बड़ी मुबारिक बाद देते हैं आप जैसे हम ने उडाली किया जिकर किया उसमें भी आपने देखा कि एक बच्ची को ह्रैस किया जाता था किस तरह से तो बिसलिए ये बच्चों के लिए ये एक जो प्रजेक्ट है वो स्ट कि कब उन्होंने ये मुहिम का आगास किया था असलाम नेकुम बहुत शुक्रिया एसन आपके किम्ती वक्त का एसन सवाल की तरफ बढ़ूंगी पहले बच्चों के थाफुज के लिए अगाही मौहिम कब से शुरू कि आपने जी बहुत शुक्रिया आपका थांकियू वेरी मच्च सबसे पहले तो ये कि मुहिम का आगाज तो मैं नहीं कहूंगा मुहिम तो हमेशा चलती रहनी चाहिए और हर माबाप हर इनसान का एक इخलाकी फर्ज है चाहिए वो मजभी तोर पर आप दे लिजे इनसानियत के तोर जी बच्चों की हिफाज़त चूंके हमारा फ्यूचर है तो बहुत जरूरी है लेकिन ये एक खास मुझे अमबैसिडर्शिप दी गई है और ये मेरे लिए बड़ी आउनर की बात है इसका मकसद सिर्फ यह है कि मैं बहुत ज्यादा इस पर बातचीत करूं डिबेट करूं अवेरनेस क्रिएट करूं जहां पर मसायल देखूं रिपोर्ट करूं और सिर्फ मैं ही नहीं बलके सबको ये आगाही भी दूँ और सबको ये भी चाहूंगा कि जतने लोग जहां भी हैं थोड़े विजिलन्ट होके थोड़े एक्टिव होके इस महिम का हिस्सा बने ताकि अब भीक मांगने का जो पैगरी का है वो एक बड़ा एक माफिया है अंडरेज काम बच्छों से कराया जाता है वो एक माफिया है साइकिलोजिकल इश्ञूस हैं बच्चों की मेडिकेशन हैं हमकी स्कूलिंग हमकी तालीम का सलसला है तो इस ती यह तो मोहिम तो आए तिंक हमेशा चलाते रहना चाहिए हमारे हम लोग बहुत से बिल पास होते हैं बहुत से खानून बनते हैं और शायद वो मेरी आपकी तसली के लिए बन जाते हैं लेकिन पर इंप्लिमेंडेशन नहीं होता सिर्फ बच्चों के हकुग के कानून की बात नहीं करा मैं जैनरली भी बहुत सी चीज़ों की इसको इंक्लूट करूँ मैं यहां पर कि असल मौशरे में सिर्फ और सिर्फ तब्दीली या बेहतरी तब आती है जब अद्लो इंसाफ काइम हो मुझे यहां पर नेलसन मिंडेला की एक बात याद आती है उन्होंने ये कोट किया कि अगर किसी किरदार देखना है किसी मुल्क का किसी का किरदार देखना है उसका अक्स देखना है उसकी असलियत देखनी है तो आप यह देखिए कि बच्चों के साथ वो कैसा सलूग करते है तो सबस्पेले लुए हमномуDeans तो हम अपने अपने सवाल करना है कि हम अपने बच्च踏 साथ क्या सलूक करते हैं दूसरा जहां तक आपने कहा कि कानून बन जाते हैं लेकिन अमल नहीं होता तो बिल्कल मैं अग्री करूंगा और सब अगरी करेंगे कि कानून पर अमल करना यानि अगर लौ हो और जो लौ पास हो चुका है उस पर अमल करना बहुत जरूरी है उसके लिए हमें ज़्यादा पुश्ट करना चाहिए और करना पड़ेगा इतने कि मीडिया पे हम सब लोग मिलके ये काम बेहतर तरीके से अं कि अगर कोई ऐसा केस होता है आप के सामने रिपोर्ट हो रहे है तो कासे रिपोर्ट किजा ।erting इसको जाकर रिपोर्ट याइसन क concretि सिर्फ याद दिया की जिमाधार है अंत SoРЕप माँ लोगों के लोग के तिमाटा थमादा वोगों और वार्व saya उनकी भी भाइं व्ट वालदेन की क्या जिम्हदारी होती है। सिर्फ जितने हमें केसे नजर आते हैं उनमें सबसे ज्यादा वज़ा जो है वो घर से एक नापरवाई बरतना। कभी दुकान पर भेज़ देना, दुकानदार का फाइदा उठा लेना, कभी किसी सबारी पर रिक्षे पर या बस पर भेज़ देना, वहां पर किसी ने फाइदा उठा लिया। कभी महले की किसी लोगों ने फाइदा उठा लिया, आपके अपने कभी रिक्रदार फाइदा उठा लेते हैं बच्चों की मासूमियत से, बच्चे क्योंके soft target होते हैं, उनको मालूम है कि इनको easily कुछ भी कर देंगे, ना ये चलाएंगे, ना बोल सकते हैं, ताक्छत होती साहिआ है वह बच्चों की जो एक ये जो पूरी तलसला है अपने गर से शोरो की हैजए है मचल, absolutely, भष्ण श्युक्रिया, हिसन आपका, था था